हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। इन वजहों से आती है मुंह से बदबू, जाने कैसे पाएं छुटकारा, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी है वो मिल सके। सांसों की बदबू यानी मुंह से आने वाली दुर्गंध एक ऐसी समस्या है जिससे ज़्यादातर लोग परेशान रहते हैं। कभी-कभी यह बदबू इतनी ज़्यादा होती है कि किसी से बात करना भी मुश्किल हो जाता है। इसके पीछे कई वजह हो सकती है और जिनमें से कुछ हमारी रोज़मर्रा की कुछ आदतें भी है। आइए जानते हैं इन वजहों के बारे में और उपायों के बारे में। अल्कोहल। अल्कोहल का सेवन करने से मुंह से बहुत ज़्यादा बदबू आती है। लिक्विड होने के बावजूद शराब पीने के बाद मुंह सूख जाता है और इसकी वजह से बैक्टीरिया बनने लगता है। मेडिकल की भाषा में कहा जाए तो इन बैक्टीरिया की वजह से halitosis यानी मुंह से दुर्गंध आने लगती है। इसके अलावा कॉफ़ी, मसालेदार खाना और सिगरेट पीने की वजह से मुंह सूखता है। मुंह सूखने की वजह से सोते समय लार नहीं बन पाती, जिसकी वजह से सांसों से बदबू आने लगती है। नेक्स्ट है आपकी जीभ। जीभ पर मौजूद बैक्टीरिया की वजह से भी सांसों से बदबू आती है। इसके लिए ज़रूरी है कि ब्रश करने के बाद अपनी जीभ रोज़ साफ करें। इसके लिए प्लास्टिक की बजाय मेटल के टंग क्लीनर का इस्तेमाल करें। इससे आपकी जीभ साफ रहेगी और मुंह से बदबू नहीं आएगी। नेक्स्ट है सर्दी जुकाम। जुकाम या ब्रोंकाइटिस जैसे श्वसन संक्रमण की वजह से सांसों से बदबू आती है। ये बैक्टीरिया जुकाम में बनने वाले बलगम में मौजूद होते हैं। नाक बंद होने पर आप मुंह से सांस लेते हैं, जिससे मुंह सूखता है और सांसों से बदबू आने लगती है। नेक्स्ट है सूखे मेवे। कुछ सूखे मेवे बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं जिन पर बैक्टीरिया आसानी से आ जाते हैं। जैसे एक चौथाई कप किशमिश में 21 ग्राम चीनी होती है। सूखे खुबानी की समान मात्रा में 17 ग्राम चीनी होती है। हालांकि इनमें प्राकृतिक मिठास होता है जो शरीर को फ़ायदा पहुंचाते हैं। कई सूखे मेवे चिपचिपे होते हैं और दांतों के बीच भी फंस जाते हैं, जिसकी वजह से सांसों से बदबू आने लगती है। सूखे मेवे खाने के कुछ देर बाद ब्रश ज़रूर करें। नेक्स्ट है low carb diet. Low carb diet और ज़्यादा प्रोटीन लेने वालों के मुंह से अक्सर बदबू आती है। इसकी वजह ये है कि इस तरह की डाइट में फैट बर्न करने की जो प्रक्रिया होती है वो टिकोन नाम का यौगिक बनाती है। टिकोन की वजह से सांस से बदबू आती है। इसके लिए अच्छा होगा कि आप थोड़ी थोड़ी देर में च्युइंगम चबाते रहें। नेक्स्ट है दवाएं। एंटी डिप्रेसेंट और एलर्जी सहित 400 से अधिक दवाएं ऐसी है जो मुंह में लार के प्रवाह को रोकती है। ये लार मुंह से बैक्टीरिया को दूर रखता है। अगर आप इस तरह की कोई दवा ले रहे हैं तो अपने लिक्विड की मात्रा बढ़ाएं, खूब पानी पिएं। आप बिना शुगर वाला च्युइंगम भी चबा सकते हैं। मुंह को हमेशा साफ रखें।
नेक्स्ट है tonsil stone. Tonsil stone bacteria खाने के छोटे कणों, मृत कोशिकाओं और बलगम से बने होते हैं। ये आपकी टॉन्सिल और आपकी जीभ के पीछे के हिस्से में फंस जाते हैं। ये किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाते, लेकिन सांसों की दुर्गंध को बढ़ा देते हैं। अगर आपको ये समस्या है तो खाना खाने के कुछ देर बाद नमक के पानी के गरारे करें। और नेक्स्ट है पाचन शक्ति में दिक्कत। कभी-कभी हम कुछ ऐसा खा लेते हैं जो आसानी से नहीं पचता है। इसकी वजह से सीने में जलन, पेट फूलने और एसिडिटी की समस्या होने लगती है। इन वजहों से भी मुँह से दुर्गंध आती है। ऐसी चीज़ें खाने से बचें जो पचने में दिक्कत करती हो। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें।